Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, Tunisha Sharma Case:Tunisha की वजह से क्या अब लगातार ट्रोल हो रही हैं शफक और falaq naaz? जी हाँ दोस्तों, शफक और falaq के ऊपर गिरी है बड़ी गाज, लगातार हो रही है ट्रोल, खतरे में आ सकता है falaq और शफक का career. वेल दोस्तों, क्या है ये पूरी खबर, लेकिन उससे पहले चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। हम आपको बताएंगे हमारे इस खास वीडियो में सारी की सारी अपडेट। तो दोस्तों, कोई भी अपडेट आप मिस मत कीजिएगा, उसके लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। वेल आपको बता दें कि Tunisha Sharma Case:Tunisha हर दिन नए नए खुलासे कर रहा है। पुलिस इस केस को बहुत ही ज़्यादा पेचीदा मान रही है, क्योंकि हर दिन कोई ना कोई नया खुलासा होता है, जिस वजह से केस एक अलग ही मोड़ ले लेता है। लेकिन दोस्तों, इन सभी इन्वेस्टिगेशंस के दौरान falaq और शफक लगातार ट्रोल हो रहे हैं। उन्हें लगातार सोशल मीडिया पर ट्रोल करके भाई को बचाने का इल्ज़ाम उन पर लगाया जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि falaq और शफक अपने भाई शीज़ान मोहम्मद खान को बचाने की जी तोड़ कोशिश कर रही हैं। आपको बता दें कि falaq naaz और शफक दोनों ने ही खुद को मीडिया से दूर कर लिया है। वो बिल्कुल भी किसी भी तरीके से मीडिया के आगे आने को राज़ी नहीं हो रहे, ना ही कोई स्टेटमेंट दे रहे हैं। लेकिन सोशल मीडिया पर उन्होंने एक पोस्ट डालकर अपनी तरफ से सारी की सारी बातों को साफ कर दिया, जिसमें उन्होंने लिखा था कि उन्हें न्यायपालिका पर भरोसा है, वो किसी बेगुनाह को सज़ा होने नहीं देंगी। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये भी लिखा कि वो पुलिस के साथ 100% कोऑपरेट कर रहे हैं। दोस्तों, यही वजह रही कि अब लगातार ट्रोल हो रही हैं शफक और falaq. कह रहे हैं लोग कि उन्हें ना पुलिस पर भरोसा है और ना ही शीज़ान मोहम्मद खान पर। कोई लड़की आपको अप्पी अप्पी कहकर बुलाती थी और आप लोगों ने उसके साथ इतना बड़ा धोखा कैसे किया? वेल दोस्तों, शीज़ान को एक तरफ जहां लगातार ट्रोल किया जा रहा है, तो वहीं अब falaq और शफक के ऊपर भी बड़ी गाज गिरी है। खबर सामने है कि falaq naaz एक टीवी सीरियल में लीड एक्ट्रेस के तौर पर बहुत जल्द नज़र आने वाली थी, लेकिन शीज़ान के ऊपर चल रहे केस को लेकर falaq के हाथों से वो बड़ा सीरियल जा चुका है। दोस्तों, क्या कहेंगे आप, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।